कॉमडी शो से स्टार बनने वाले कपिल शर्मा अब फिल्मों में भी काम करने लगे हैं लिकिन पिछले कुछ दिनों से उनके चमकते हुए सितारे दुंदले नजर आ रहे हैं पिछले साल तो हदी हो गई थी जब कपिल शर्मा अपने टीम के साथ औस्टेलिया के दोरे पर गए थे और उनका जगड़ा हो गया था इसी वज़े से वे काफी विवादों में घिर गए थे इसके बाद कपिल शर्मा के सुनिल गुरोवर के साथ हुई लड़ाई से चैनल को काफी नुकसान हुआ और उनके टीवी शो की त्यारपी भी काफी ज़ादा घट गई थी खबरों की माने तो ये सब कपिल शर्मा के साथ एक लड़की की वज़ा से हो रहा है और आज हम आपको उसी लड़की के बारे में बताने जा रहे हैं खबरों के अनुसार माना जाता है कि कपिल शर्मा को जब शूटिंग के लिए डारेक्टर फोन कर रहे थी तो उन्होंने फोन का कोई जवाब नहीं दिया इस बात पर चैनल वालोंने कपिल शर्मा की गर्लफेंड को फोन किया तो उन्होंने बताये कि कपिल का शूटिंग पर जाने का मन नहीं था इसलिए वे नहीं आई जादातर लोगों का मानना है कि कपिल शर्मा के करियर बरबाद होने के पीछे उनकी यही गल्फेंड है क्योंकि कपिल शर्मा जादर तर समय अपनी गर्फेंट के साथ ही रहते थे और जमकन नशा करते थे उनके इस गंदी आदत की वजह से वे अपने काम पर बिल्कुल ध्यान नहीं दे पा रहे थे हम आपको बता दे कि कपिल शर्मा अपनी इस गर्फेंट को पहली बार पंजाबी चैनल शो हस बलिये पर मिले थे और जबसे ये दोनों एक साथ है और खबरे थी कि इस साल के अन तक ये दोनों शादे कर लेंगे लेकिन इन्हों ने अभी तक ऐसा कुछ नहीं किया दोस्तों आपको क्या लगता है कपिल का करियर बरबाद होने के पीछे किसका सबसे बड़ा हाथ है खुद कपिल का या फिर उनकी गर्लफेंट का हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथ ऐसे खबरों से जोड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्काइब जरूर कर ले